पिछले कक्षा में आपने STRAIGHT LINE या सरल रेखा पढ़ा है, लेकिन सरल रेखा को हमने टू डायमेंशनल में देखा है। इस कक्षा में या इस अध्याय में हम जो सरल रेखा पढ़ने वाले हैं ये थ्री डायमेंशनल स्पेस में पढ़ने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं यह अध्याय। दो समतल यदि वे समतलीय नहीं हैं तो वो एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगे। A one x plus B one Y plus C one Z plus D one equal to zero, यदि ये पहले समतल का समीकरण है, और A two x plus B two Y plus C two Z plus D two equal to zero ये दूसरे समतल का समीकरण है, तो ये दोनों एक साथ किसी सरल रेखा को निरूपित करते हैं। इसको ग्राफिकली भी देखा जा सकता है। हम देखेंगे कि जियोजेब्रा में कि ये दो दोनों समीकरण किस प्रकार एक समतल को प्रदर्शित करते हैं और इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट एक सरल रेखा होता है। अ, कुछ इस प्रकार हम इनको देख सकते हैं। तो देखिए ये दो अलग-अलग समतल हैं और एक रेखा के रूप में ये एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं, या दोनों का जो इंटरसेक्शन एरिया है वो एक STRAIGHT LINE या सरल रेखा है।
STRAIGHT LINE, तो STRAIGHT LINE इस चैप्टर में हम पहले सरल रेखा का समीकरण देखेंगे या इक्वेशन ऑफ अ लाइन। दो समतल यदि वे समांतर नहीं हैं तो वह एक रेखा को प्रतिच्छेद करते हैं। माना उन समतलों के समीकरण है a one x plus b one y plus c one z plus d one equal to zero, माना यह समीकरण एक है, तथा a two x plus b two y plus c two z plus d two equal to zero, माना यह दूसरा समीकरण है। अतः यदि दोनों समतल समांतर नहीं हैं तो समीकरण एक और समीकरण दो एक साथ एक रेखा के समीकरण को निरूपित करते हैं। आप इसे इस तरीके से समझ सकते हैं कि दोनों समतल जहाँ पर एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं वह आपको एक सरल रेखा की तरह दिखाई देगा या सरल रेखा ही होगा। तो ग्राफिकली आप देखना चाहें तो देखिए कि ये एक प्लेन है और ये एक दूसरा प्लेन है। दोनों प्लेन के बीच में जो इंटरसेक्शन पॉइंट या इंटरसेक्शन एरिया आ रहा है यह एक STRAIGHT LINE ही दिखाई दे रहा है।
किसी सरल रेखा के समीकरण का सममित रूप, symmetrical form of the equation of the straight line. यदि कोई रेखा x1 y1 z1 इस बिंदु से होकर गुजरती है तथा उस रेखा की दिक् कोज्याएँ L, M और N हो, तो सरल रेखा का सममित समीकरण होता है x minus x one upon L equal to y minus y one upon M equal to z minus z one upon N. आइए देखते हैं कि ये किस प्रकार आता है।
अब देखते हैं कि किसी सरल रेखा के समीकरण का सममित रूप, symmetrical form of the equation of a line. उस सरल रेखा का समीकरण ज्ञात करना जो बिंदु x1, y1, z1 से गुजरती है तथा जिसकी दिक् कोज्याएँ L, M, N है।
माना सरल रेखा ए बी की दिक् कोज्याएँ एल एम एन है तथा यह बिंदु A x one y one z one से गुजरती है। तो इस प्रकार आप चित्र में देख सकते हैं कि ओ एक्स या एक्स एक्सिस है, इसी प्रकार ओ वाई और ओ जेड ये दो अलग अलग और निर्देशाक्ष हैं। और यहाँ पर एक बिंदु है ए जिसका निर्देशांक है x one y one z one और दूसरा बिंदु है बी जिसका निर्देशांक है एक्स वाई और जेड। ए से एक्स अक्ष के समांतर हम एक रेखा खींचें तो हमें ए आर दिखाई दे रहा है और उसी प्रकार पी से एम एक हमने लंब खींचा है। माना कि सरल रेखा ए बी पर कोई बिंदु एक्स वाई जेड है जहाँ पर A P equal to R है, अर्थात बिंदु ए से पी के बीच की दूरी आर है। माना ए तथा पी से एक्स पर डाले गए लंबों के लंब पाद क्रमशः एल और एम है, अर्थात बिंदु ए और बिंदु पी से एक्स अक्ष पर लंब खींचा गया है जो कि हमको क्रमशः एल और एम मिल रहा है। तब O L equal to X one होगा, चूँकि बिंदु ए का निर्देशांक यदि x one y one z one है तो ए से एक्स पर डाले गए लंब जिस बिंदु पर मिल रहे हैं एक्स अक्ष को वो एक्स वन ही होगा। इसी प्रकार ओ से एम का जो डिस्टेंस होगा ये एक्स होगा। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि L M equal to O M minus O L, मान रख देंगे तो मिल जाएगा एक्स माइनस एक्स वन। माना कि यह समीकरण एक है। बिंदु ए से पी एम पर डाले गए लंब का पाद आर है, तब L M equal to A R equal to A P cos alpha. तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा x minus x one equal to R into L. जैसा कि आप जानते हैं कि एल जो है यह कॉस अल्फा होता है। तो इसी प्रकार हमें मिल जाएगा y minus y one equal to R M और z minus z one equal to R N. इन समीकरणों को हमने क्रमशः दो, तीन और चार का नाम दिया। इस प्रकार समीकरण दो, तीन और चार में यदि आप देखें तो r जो है यह उभयनिष्ठ है। सो r equal to हमें मिल जाएगा x minus x one upon L equal to y minus y one upon m equal to z minus z one upon n equal to r. यह सरल रेखा ए बी का सममित रूप में समीकरण है।
अब इसमें हम कुछ उपप्रमेय देखते हैं जहाँ पर हम सरल रेखा पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक को ज्ञात कर सकते हैं। तो थोड़ी देर पहले आपने देखा है कि सरल रेखा का सममित समीकरण होता है x minus x one upon L equal to y minus y one upon m equal to z minus z one upon n equal to r. यह हम मान करके चलते हैं। प्रथम पद और अंतिम पद की तुलना करेंगे और फिर तिर्यक गुणा करके हम x का मान ज्ञात कर सकते हैं। x equal to मिल जाएगा L R plus x one, M equal to मिल जाएगा M R plus Y one और z equal to मिल जाएगा N R plus Z one. तो ये जो निर्देशांक मिल रहा है हमें, यह रेखा पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक हैं।
कि सरल रेखा पर कोई बिंदु का निर्देशांक हम किस प्रकार ज्ञात करेंगे। तो समीकरण पांच से हम यह लिख सकते हैं कि प्रथम और अंतिम पद की तुलना करेंगे और तिर्यक गुणा करके सरल करेंगे तो हम लिख सकते हैं x equal to x one plus L R, y equal to y one plus m r और z equal to z one plus n r। अतः सरल रेखा ए बी पर किसी बिंदु का निर्देशांक x one plus L R, y one plus m r और z one plus n r है, जहां पर A P equal to R है। अब इसमें हम दूसरा उपप्रमेय देखते हैं कि यदि सरल रेखा ए बी के दिक अनुपात small a small b small c हो तो उसकी दिक कोज्याएं एल एम एन क्रमशः a upon square root over sigma a square, b upon square root over sigma a square और c upon square root over sigma a square होगी, जहां पर सिग्मा ए स्क्वायर का मतलब है a square plus b square plus c square. अतः समीकरण पांच से सरल रेखा का जो समीकरण है वह हमें प्राप्त होगा x minus x one whole upon a upon square root over sigma a square equal to y minus y one whole upon b upon square root over sigma a square equal to z minus z one whole upon c upon square root over sigma a square. तो इसे यदि हम सरल करें तो हमें मिल जाएगा x minus x one upon a equal to y minus y one upon b equal to z minus z one upon c। माना कि यह समीकरण छह है। यह सरल रेखा ए बी का अभिष्ट समीकरण है, जबकि रेखा के दिक अनुपात दिए गए हैं, अर्थात रेखा के दिक अनुपात ए बी सी है, तब हम इस समीकरण का उपयोग करेंगे। अब समीकरण छह में हमें जो प्राप्त हुआ है उसे हम इक्वल टू are यह मान करके सरल करेंगे, अर्थात x minus x one upon a equal to y minus y one upon b equal to z minus z one upon c equal to r। अब इसे भी तिर्यक गुणा करके सरल करेंगे, प्रथम और अंतिम पद, फिर द्वितीय और अंतिम पद और तृतीय और अंतिम पद की तुलना करेंगे, तब हमें मिल जाएगा x equal to x one plus a r, y equal to y one plus b r और z equal to z one plus c r। अतः सरल रेखा ए बी पर कोई बिंदु के जो निर्देशांक होगा वह इस प्रकार होगा, x one plus a r, y one plus b r और z one plus c r.
यहाँ ध्यान देने योग्य तथ्य यह है कि बिंदु x1 plus A R, y one plus B R, z one plus C R तथा x1 plus L R, y one plus M R और z plus N R दोनों ही रेखा ए बी पर किसी बिंदु के निर्देशांक है, किंतु पहला बिंदु A x1 y1 z1 से वास्तविक दूरी r पर नहीं है, जबकि दूसरा बिंदु A से r दूरी पर है, क्योंकि L square plus M square plus N square equal to one होता है, जबकि a square plus b square plus c square is not equal to one.
दो बिंदुओं A x1, y1, z1 और B x2, y2, z2 से गुजरने वाली रेखा का समीकरण। तो जैसा कि आप जानते हैं कि ए बी सी यदि किसी रेखा के दिक अनुपात हो और वो दो बिंदुओं से होकर के जाती है तो हम निकाल सकते हैं कि A equal to x two minus x one, B equal to y two minus y one और C equal to z two minus z one, या इसको वाइस वर्सा भी कर सकते हैं, x one minus x two, y one minus y two और z one minus z two, इस प्रकार भी लिख सकते हैं। तो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा है कि सरल रेखा का सममित रूप या सममित समीकरण किस प्रकार होता है। तो इस प्रकार दो बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण होगा x minus x one upon x two minus x one equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one.
बिंदुओं A x one y one z one और B x two y two z two से गुजरने वाली रेखा का समीकरण। Equation of line through the point A x one y one z one and B x two y two z two. चित्र में आप देख पा रहे हैं कि बिंदु A जिसके निर्देशांक x one y one z one है और दूसरा बिंदु है B x two y two z two. तो इस प्रकार दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र का उपयोग करके हम लिख सकते हैं A B equal to square root over x two minus x one whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का whole square equal to R. Rekha A B की दिक् कोज्याएं यदि हम कैलकुलेट करें तो हमें मिल जाएगा x two minus x one upon R, y two minus y one upon R और z two minus z one upon R. माना कि ये समीकरण एक है। माना रेखा पर कोई बिंदु P x Y Z है, तब पी ए की दिक् कोज्याएं हमें मिल जाएंगी x minus x one upon R one, y minus y one upon R one और z minus z one upon R one. जहां आर वन जो है यह बिंदु एक्स वाई जेड, यहां आर वन जो है यह बिंदु पी एक्स वाई जेड और बिंदु A x one y one z one के बीच की दूरी है, अर्थात R one equal to square root over x minus x one का square plus y minus y one का square plus z minus z one whole square.
अतः समीकरण एक और दो से हम लिख सकते हैं x minus x one upon x two minus x one equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one.
आइए सरल करते हैं इन अवधारणाओं से संबंधित कुछ प्रश्न। प्रश्न दिया गया है कि उस सरल रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं four minus five minus two तथा माइनस वन फाइव थ्री से गुजरती है। तो इसको सरल करने के लिए आपको यह ज्ञात होना चाहिए कि बिंदुओं A x one y one z one तथा B x two y two z two से गुजरने वाली गुजरने वाली सरल रेखा का समीकरण, सरल रेखा का समीकरण। ये होता है x minus x one upon x two minus x one equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one. यहाँ पर जो बिंदु का निर्देशांक दिया गया है, ये निर्देशांक है four minus five minus two तथा Q minus one five three. तो इस सूत्र में मान रख देते हैं तो हमें अभिष्ट सरल रेखा का समीकरण मिल जाएगा। X minus x one upon x two minus x one equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one. तो ये आपको मिल जाएगा x minus four upon minus five equal to y plus five upon ten equal to z plus two upon five. Denominator में या हर में जो राशि दिखाई दे रही है इसमें से हम पाँच को कैंसिल कर सकते हैं, तो हमें समीकरण मिल जाएगा x minus four upon minus one equal to y plus five upon two equal to z plus two upon one.
और तो ये अभिष्ट रेखा का समीकरण है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि बिंदुओं ए बी सी तथा A minus B B minus C C minus A से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो जैसा कि आप जानते हैं कि बिंदुओं x one y one z one तथा x two y two z two से गुजरने वाली रेखा का समीकरण होता है x minus x one upon x two minus x one equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one. तो यहाँ पर हमें जो बिंदु का निर्देशांक दिया गया है ये है ए बी सी और A minus B, B minus B minus C और सी माइनस ए, अर्थात ये x one y one z one x two y two z two. तो अभिष्ट रेखा का समीकरण x माइनस एक्स वन, ये एक्स वन है, upon x two minus x one, तो ये a minus b minus a equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one. तो यहाँ से अब इसको सॉल्व करेंगे, मिल जाएगा x अपॉन ए और यहाँ से माइनस बी आएगा। वैसे ही y minus b upon minus c equal to z minus c upon minus a. Minus one से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें जो समीकरण मिलेगा ये होगा x minus a upon b equal to y minus b upon c equal to z minus c upon a. तो ये वह अभिष्ट रेखा का समीकरण है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि बिंदुओं ए थ्री फोर वन तथा बी फाइव वन सिक्स से गुजरने वाली रेखा का एक्स वाई समतल से प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात कीजिए। तो पहली बात यह कि दो बिंदुओं से होकर के गुजरने वाली रेखा का समीकरण हम पहले ज्ञात कर लेते हैं और फिर जो दिया गया है कि एक्स वाई समतल से प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात कीजिए। तो एक्स और वाई का ऐसा मान जो कि दोनों समीकरणों को, अर्थात रेखा और समतल दोनों समीकरणों को संतुष्ट करता है, उससे हमें वह बिंदु के निर्देशांक मिल जाएंगे। तो पहले हम दोनों रेखा का, दो बिंदु से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात करेंगे और फिर दूसरा एक्स वाई समतल का समीकरण ज्ञात करेंगे। तो हम लिखेंगे कि बिंदुओं ए थ्री फोर वन तथा बी फाइव वन सिक्स से गुजरने वाले रेखा का समीकरण x minus x one upon x two minus x one equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one. तो यहाँ से मिल जाएगा x minus three upon two equal to y minus four upon minus three equal to z minus one upon five. तो ये हमारे रेखा का समीकरण है। अब ये कहा गया है कि यह रेखा एक्स वाई समतल को उस बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, तो एक्स वाई समतल का जो समीकरण होता है वहां पर z equal to zero मिलता है। तो लिखेंगे कि रेखा समतल को एक्स वाई समतल पर प्रतिच्छेद करती है जहां z equal to zero. X Y समतल पर z equal to zero होता है, तो z equal to zero जो है उसे उपर्युक्त समीकरण, अर्थात मान लेते हैं कि समीकरण एक है, इस मान को समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में z equal to zero रखने पर आपको मिल जाएगा x minus three upon two equal to y minus four upon minus three equal to minus one by five. पहले और अंतिम पद की तुलना करेंगे, दूसरे और अंतिम पद की तुलना करेंगे, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा x minus three upon two equal to minus one upon five और दूसरा y minus four upon minus three equal to minus one by five. अब तिर्यक गुणा करेंगे तो ये मिल जाएगा आपको five x minus fifteen equal to minus two, five x equal to fifteen minus two that is thirteen, x equal to thirteen by five. तो ये x का मान हमें मिल चुका। अब यहाँ पर तिर्यक गुणा करते हैं तो मिल जाएगा five y minus twenty equal to three, five y equal to twenty plus three that is twenty three, so y equal to twenty three by five. तो ये x और मान का, x और y का मान ज्ञात हो चुका और हमें उस बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करना है। तो अभिष्ट बिंदु होगा x, y और z। तो तेरह बटे पाँच, तेईस बटे पाँच और शून्य, यह अभिष्ट बिंदु का निर्देशांक है या अभिष्ट प्रतिच्छेद बिंदु है। अगला प्रश्न दिया गया है कि समतल three x plus four y plus five z equal to five तथा रेखा x plus one upon one equal to y plus three upon three equal to z minus two upon minus two का प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात कीजिए।
तो पहले हम जो सरल रेखा का समीकरण दिया गया है उस पर स्थित किसी बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करेंगे जो कि आर के पदों में होगा, और फिर उस बिंदु के निर्देशांक को समतल के समीकरण में रख देंगे, क्योंकि दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु है। इसका मतलब ये कि उस बिंदु का निर्देशांक रेखा और समतल दोनों के समीकरण को संतुष्ट करेगा। सो दी गई रेखा का समीकरण x plus one upon one equal to y plus three upon three equal to z minus two upon minus two equal to r equal to r माना। अब प्रत्येक पद को पहले और अंतिम, दूसरे और अंतिम और तीसरे और अंतिम पद की तुलना करेंगे तो रेखा पर स्थित किसी बिंदु का निर्देशांक मिल जाएगा। देखिए ये r one into r, r minus one, तो ये आर माइनस वन इसका एक्स निर्देशांक हो गया। उसी तरीके से three r minus three minus two r plus two, यह रेखा पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक है। तो हम लिखेंगे कि यदि दी हुई रेखा समतल three x plus four y plus five z equal to five को प्रतिच्छेद करती है तो तो बिंदु के निर्देशांक r minus one, three r minus three और minus two r plus two समतल के समीकरण को संतुष्ट करेगा। तो ये जो बिंदु का निर्देशांक है उसको समतल के समीकरण में रख देते हैं। तो three into x plus four into y plus five into z equal to five. Solve करते हैं, three r minus three plus twelve r minus twelve Minus ten r plus ten minus five equal to zero. इस फाइव को हमने लेफ्ट में ले आया। अब देखिए twelve minus ten r, twelve r minus ten r, two r, two r plus three r that is five r. Next है minus twelve minus three minus fifteen minus twenty, minus twenty plus ten minus ten equal to zero, और that implies five r equal to ten, that implies r equal to two. तो आर का मान हमें मिल चुका है। अब अभिष्ट बिंदु के निर्देशांक आर माइनस वन, तो two minus one that is one, three r मतलब तीन दूनी छः और छः में तीन घटाएंगे तीन, माइनस टू आर तो minus four plus two that is minus two, so one three minus two है अभिष्ट बिंदु के निर्देशांक।
तो ये जो क्वेश्चन है इसको हम क्रॉस वेरीफाई करने वाले हैं जियोजेब्रा ओपन सोर्स टूल को यूज करते हुए। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये इनपुट बार है। इनपुट बार में हम फंक्शन टाइप करते हैं या इक्वेशन को टाइप करते हैं, और राइट साइड में आपको जो थ्री एक्सिस वाला एरिया दिखाई दे रहा है वो ग्राफिक्स एरिया है। इस ग्राफिक्स एरिया में आपको उस पर्टिकुलर इक्वेशन का जो ग्राफ है वो या ऑब्जेक्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो हमारा जो समतल दिया गया था ये है three x plus four y plus five z is equal to five. जैसे मैंने एंटर किया आप देख पा रहे हैं कि ये एक प्लेन ड्रॉ हो चुका है। इसके बाद में एक रेखा का समीकरण दिया गया है, वो है x plus one upon one equal to y plus three upon three is equal to z minus two upon minus two. जैसे मैंने एंटर किया देख पा रहे हैं कि एक STRAIGHT LINE ड्रॉ हो चुका है जो ब्लू कलर में दिखाई दे रहा है। अब ये जो ब्लू लाइन है वो प्लेन को एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है, वो ये पॉइंट है। तो उसका इंटरसेक्शन निकालने के लिए हम यहाँ पर सरफेसेस पर क्लिक करेंगे। ये एक ऑब्जेक्ट और ये दूसरा ऑब्जेक्ट। तो ये प्लेन और STRAIGHT LINE का इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड करने के लिए इस बटन पर जाएंगे। यहाँ पर हमें इंटरसेक्ट का ऑप्शन मिल रहा है, इसको क्लिक करेंगे। पहला ये हमारा प्लेन है और दूसरा ये ऑब्जेक्ट है एक लाइन। जैसे हमने क्लिक किया ए पॉइंट जनरेट हो चुका है और आप देख सकते हैं कि ए पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट है वन थ्री माइनस टू है, जो कि हमारे मैनुअली कैलकुलेटेड आंसर से मैच करता है। तो ये इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये जो लाइन है प्लेन को इस पर्टिकुलर पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है। और अगर आप यहीं पर पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट देखना चाहें तो वो भी हम देख सकते हैं। ये देखिए पॉइंट ए का जो कोऑर्डिनेट है ये है वन थ्री माइनस टू।
प्रश्न दिया गया कि बिंदुओं दो ऋण तीन एक और तीन ऋण चार ऋण पाँच से जाने वाली रेखा और समतल दो एक्स धन वाई धन जेड बराबर सात के प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात कीजिए। तो पहली बात यह कि हमें सरल रेखा का समीकरण ज्ञात करना है पहले, और फिर उस सरल रेखा पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करेंगे और फिर उस मानों को समतल के समीकरण में रख करके आर का मान निकालेंगे और आर के मान से हमें फिर उन बिंदुओं का मान मिल जाएगा। बिंदुओं टू माइनस थ्री वन तथा three minus five minus four minus five से जाने वाली या को मिलाने वाली रेखा का समीकरण x minus x one, so x minus x one upon x two minus x one equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one. तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x minus two upon one equal to y plus three upon minus one equal to z minus one upon four equal to r. अपन ये मान करके चल रहे हैं। सो रेखा x minus two upon one equal to y plus three upon minus one equal to z minus one upon four equal to r पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक। सो, जैसे पहले प्रश्न में हमने किया था कि तिर्यक गुण पहले और अंतिम पद की तुलना करेंगे और x का मान निकालेंगे। One into r r r plus two मिल जाएगा x का मान। इसी तरीके से माइनस आर माइनस थ्री और फोर आर प्लस वन, ये हमें वह बिंदु का निर्देशांक मिल गया जो कि सरल रेखा पर स्थित है। यहाँ पर ये जो बिंदु का निर्देशांक है ये माइनस फाइव है, ये माइनस फाइव हो जाएगा और यहाँ पर हमें मिल जाएगा माइनस सिक्स, तो मिल जाएगा minus six r plus one. तो ये वह बिंदु है जो कि रेखा पर स्थित है और यह बिंदु समतल पर भी स्थित है। लिखेंगे कि यह बिंदु समतल two x plus y plus z equal to seven पर स्थित है।
अतः बिंदु के निर्देशांक रेखा के समीकरण को संतुष्ट करेंगे तो मिल जाएगा two into r plus two plus y that is minus r minus three plus z minus six r plus one equal to seven. तो यहाँ से मिल जाएगा two r plus four minus r minus three minus six r plus one equal to seven. तो देखिए यहाँ पर minus r minus six r तो minus seven r plus two r तो यहाँ से मिल जाएगा minus five r, four plus four minus three one, one plus one two, और टू को उधर, दो को उधर पक्षांतर कर देंगे तो सात ऋण दो पाँच मिल जाएगा। तो इस तरीके से r equal to minus one यहाँ पर हमें मिला। अब अभिष्ट बिंदु के निर्देशांक यदि हमें ज्ञात करने हो, अभिष्ट बिंदु के निर्देशांक, सो ये जो बिंदु का निर्देशांक है मान करके चलते हैं कि ये P है, तो P यहाँ पर हम r का मान रख देंगे तो minus one plus two that is one, minus minus plus one minus three that is minus two, minus six r into minus one that is plus six, six plus one seven, तो वन माइनस टू सेवन, यह वह बिंदु के निर्देशांक है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि रेखा x minus three upon one equal to y minus four upon two equal to z minus five upon two और समतल x plus y plus z equal to two के प्रतिच्छेद बिंदु थ्री फोर फाइव से दूरी ज्ञात कीजिए। तो जिस प्रकार हम पहले सरल करते थे कि सरल रेखा और समतल का प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात करते थे, तो पहले प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात कर लेंगे और उसके बाद उस प्रतिच्छेद बिंदु से बिंदु तीन चार पाँच इसकी दूरी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र लगा करके हम ज्ञात कर लेंगे। तो पहली बात की जो सरल रेखा का समीकरण दिया गया है वह लिखते हैं और फिर उस पर स्थित किसी बिंदु के समीकरण, बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करते हैं। तो दी गई रेखा का समीकरण x minus three upon one is equal to y minus four upon two equal to z minus five upon two equal to r माना। सो रेखा पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक P तो पहला और आर की तुलना करेंगे, पहले पहले पद और अंतिम पद की तुलना करेंगे तो आर प्लस थ्री मिल जाएगा x equal to similarly two r plus four और टू आर प्लस फाइव. और यह जो रेखा है, यह जो बिंदु है रेखा पर स्थित, यह बिंदु समतल पर भी स्थित है और समतल का समीकरण दिया है x plus y plus z equal to two पर भी स्थित है। अतः बिंदु का निर्देशांक रेखा के समतल के समीकरण को संतुष्ट करेंगे। तो x equal to है r plus three plus y equal to है two r plus four plus z equal to है two r plus five equal to two. So r plus two r three r, three r plus two r that is five r. अब चार और तीन सात, सात और पाँच बारह, बारह को उधर ले जाकर घटा देंगे मिल जाएगा ऋण दस। तो इस तरीके से आर का मान हमें मिल जाएगा ऋण दो। आर का मान मिल चुका। अब मान लेते हैं कि आ, हमें जो बिंदु ज्ञात करना है वो P है, P का निर्देशांक मिल जाएगा। अतः P r plus three तो minus two plus three that is one, minus minus two into two that is minus four, minus four plus four that is zero, then two into minus two minus four, minus four plus five one. तो हमें बिंदु का निर्देशांक मिल गया वन जीरो वन। अब हमें अभिष्ट दूरी ज्ञात करनी है। अभिष्ट दूरी बराबर पी वन जीरो वन से मान लेते हैं कि अगला बिंदु जो है वो Q है, थ्री फोर फाइव की दूरी। So square root over this minus this, तो थ्री माइनस वन का square plus four minus zero का स्क्वायर प्लस फाइव माइनस वन का square, three minus one two, two का स्क्वायर फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फोर का स्क्वायर अगेन सिक्सटीन, सोलह सोलह बत्तीस, बत्तीस और चार छत्तीस, छत्तीस का वर्गमूल छः। तो छः इकाई वह दूरी है जो कि रेखा और समतल के प्रतिच्छेद बिंदु से बिंदु तीन चार पाँच की है।
इस क्वेश्चन को भी हम क्रॉस वेरीफाई करने वाले हैं जियोजेब्रा को यूज करके। तो ये हमारा इनपुट बार है। इनपुट बार में हम रेखा का जो समीकरण है उसे लिखते हैं x minus three upon one is equal to y minus four upon two is equal to z minus five upon two. जैसे आप एंटर करेंगे एक STRAIGHT LINE बन जाएगा। इसके बाद हमारा जो समतल का समीकरण है ये x plus y plus z is equal to two है। जैसे आप एंटर करेंगे और इस थ्री डी रोटेट व्यू से रोटेट करेंगे तो इस तरीके से दिखाई देगा, ये हमारा प्लेन है और ये हमारा STRAIGHT LINE है। अब हमें इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड आउट करना है, तो ये सेकंड बटन है, यहाँ पर इंटरसेक्ट का ऑप्शन है, ये हमारा प्लेन और ये हमारा STRAIGHT LINE, दोनों ऑब्जेक्ट को क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे पॉइंट ए जो है वो इंटरसेक्शन हमें मिल चुका है वन जीरो वन। अब एक दूसरा पॉइंट दिया गया है, हम उस पॉइंट को लेकर के चलते हैं कि वो बी है, तो b equal to three four five हमने ये एंटर किया। पॉइंट ए और बी ये दोनों पॉइंट हमें मिल गए हैं। अब दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी निकालना है, तो जियोजेब्रा में हमारे पास एक डिस्टेंस फंक्शन है D I S T A N C E. इसके बाद जिस दो पॉइंट से पास हो रहा है, जिसका डिस्टेंस कैलकुलेट करना है, वो पॉइंट लिख सकते हैं ए कॉमा बी। और जैसे आप एंटर करेंगे आप देख पा रहे हैं कि इन दोनों पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस है ये सिक्स यूनिट है। दूसरा तरीका यह है कि अगर पॉइंट को डायरेक्ट एज अ पैरामीटर आपको पास करना है तो हम लिख सकते हैं D I S T A N C E. इसके बाद एक, एक पैरेंथेसिस में वो पॉइंट का कोऑर्डिनेट जिसका कि हमको डिस्टेंस फाइंड करना है वन जीरो वन। इसके बाद एक कॉमा और फिर से एक ब्रैकेट ओपन करेंगे, पैरेंथेसिस बोलते हैं इसे, और दूसरा पॉइंट का कोऑर्डिनेट ये थ्री फोर और ये फाइव। जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि डिस्टेंस फिक्स है। तो इस तरीके से हमने जो मैनुअली कैलकुलेट किया है वो और जियोजेब्रा से हम उसको जब क्रॉस टैली कर रहे हैं दोनों का आंसर सेम आ रहा है।
अब देखते हैं कि दो सरल रेखाओं के बीच का कोण किस प्रकार ज्ञात करते हैं। यदि पहले सरल रेखा का समीकरण है x minus a upon l equal to y minus b upon m equal to z minus c upon n, तथा दूसरे रेखा का समीकरण है x minus a upon l dash equal to y minus b upon m dash equal to z minus c upon n dash, तो यहाँ पर एल एम एन पहले रेखा की दिक् कोज्या है, L dash M dash N dash दूसरी रेखा की दिक् कोज्या है। तो इन दोनों के बीच का कोण होगा cos theta equal to L L dash plus M M dash plus N N dash. यदि दोनों रेखाएं परस्पर लंबवत होंगी तो cos 90 डिग्री हम वहां पर पुट करेंगे, थीटा के स्थान पर 90 पुट करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा जीरो। अर्थात यदि दो रेखाएं परस्पर लंबवत हैं, यह हमें सिद्ध करना हो तो हम यह दिखाएंगे कि दोनों रेखाओं के संगत दिक् कोज्याओं का गुणनफल का योग शून्य होता है, अर्थात L L dash plus M M dash plus N N dash equal to zero.
सरल रेखाओं x minus a upon L equal to y minus b upon m equal to z minus c upon n तथा x minus a upon L dash equal to y minus b upon m dash equal to z minus c upon n dash के बीच का कोण ज्ञात करना। तो इन दोनों समीकरणों से आप यह देख सकते हैं कि पहली रेखा की दिक कोज्याएं एल एम एन तथा दूसरी रेखा की दिक कोज्याएं एल डैश एम डैश और एन डैश है। माना अभिष्ट कोण जो है यह थीटा है, तब हम यह लिख सकते हैं कि cos theta equal to L L dash plus M M dash plus N N dash है। ये रेखाएं लंबवत होंगी यदि थीटा इक्वल टू 90 डिग्री होगा, और जैसा कि आप जानते हैं कि cos theta या cos 90 degree यहाँ पर जीरो मिलेगा, तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा L L dash plus M M dash plus N N dash equal to zero.
अब देखते हैं कि सरल रेखा के बीच का कोण यदि सरल रेखा का समीकरण x minus alpha upon a equal y minus beta upon b equal to z minus gamma upon c, ये पहली रेखा का समीकरण है। अब दूसरी रेखा का समीकरण x minus alpha dash upon a dash equal to y minus beta dash upon b dash equal to z minus gamma dash upon c dash. तो यहां पर ए, बी और सी पहली रेखा के दिक अनुपात हैं, A dash B dash C dash ये दूसरी रेखा के दिक अनुपात हैं। माना इन दोनों रेखाओं के बीच का कोण थीटा है, तब हम लिखेंगे cos theta equal to A A dash plus B B dash plus C C dash whole upon square root over A square plus B square plus C square into square root over A dash square plus B dash square plus C dash square. यदि ये दोनों रेखाएं परस्पर लंबवत होंगी तो हम थीटा इक्वल टू 90 पुट करेंगे और कॉस 90 शून्य होता है, तो इस प्रकार इस अनुपात को जीरो से इक्वेट करेंगे और तिर्यक गुणा करेंगे तो हमें मिल जाएगा A A dash plus B B dash plus C C dash equal to zero. तो यह प्रतिबंध है कि यदि दोनों रेखाएं परस्पर लंबवत हों तो हमें A A dash plus B B dash plus C C dash equal to शून्य प्राप्त होगा।
सरल रेखाओं x minus alpha upon a equal to y minus beta upon b equal to z minus gamma upon c तथा x minus alpha dash upon a dash equal to y minus beta dash upon b dash equal to z minus gamma dash upon c dash के बीच का कोण ज्ञात करना। पहली रेखा की दिक कोज्याएं हैं ए बी सी, दूसरी रेखा की दिक कोज्याएं हैं A dash B dash C dash.
माना कि दोनों रेखाओं के बीच का जो कोण या अभिष्ट कोण थीटा है, तब हम लिखेंगे कि cos theta equal to A A dash plus B B dash plus C C dash whole upon square root over A square plus B square plus C square into square root over A dash square plus B dash square plus C dash square. ये रेखाएँ लंबवत होंगी यदि थीटा इक्वल टू 90 डिग्री हम पुट कर दें और कैलकुलेट करेंगे तो कॉस 90 डिग्री हमें ज़ीरो मिल जाएगा। तो इस प्रकार हम लिख पाएँगे A A dash plus B B dash plus C C dash equal to zero. तो इन दोनों समीकरणों का या दोनों सूत्रों का उपयोग हम करेंगे कि दोनों सरल रेखाओं के बीच का कोण ज्ञात करने के लिए। आइए देखते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न।
प्रश्न दिया गया है कि रेखाओं x plus four by three equal to y minus one by five equal to z plus three upon four और x plus one upon one equal to y minus four upon one equal to z minus five upon two के बीच का कोण ज्ञात कीजिए। तो पहले रेखा का, रेखा के समीकरण से हम तुलना करके A one B one C one A two B two C two यह ज्ञात करते हैं और फिर दो रेखाओं के बीच का कोण के सूत्र का उपयोग करके हम वह मान, वह कोण का मान ज्ञात कर लेंगे। दी हुई रेखाओं के समीकरण, ये है x plus four upon three equal to y minus one upon five equal to z plus three upon four. मान लेते हैं कि समीकरण एक है और जो दूसरा समीकरण दिया गया है x plus one upon one equal to y minus four upon one equal to z minus five upon two, मान लेते हैं कि समीकरण दो है। तो यहाँ पर यदि आप तुलना करेंगे तो ये A one B one C one A two B two C two ये है। So A one equal to three, B one equal to five और सी वन इक्वल टू फोर तथा A two equal to one, B two equal to one और C two equal to two. तो हम ये मान करके चलते हैं कि माना रेखाओं एक व दो के बीच का कोण कोण थीटा है, तो ये होता है cos theta equal to A one A two plus B one B two plus C one C two upon square root over A one square plus B one square plus C one square into में है A two square plus B two square plus C two square. ये मान हम यहाँ पर रख देते हैं। तो three into one that is three, Five into one that is five और four into two that is six upon square root over a square three का स्क्वायर नाइन फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और फोर का square sixteen. Then a one a two का स्क्वायर वन बी टू का स्क्वायर वन और ये फोर। फोर इंटू टू करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा एट। आठ पाँच तेरह और तेरह और तीन सोलह, ये मिल जाएगा सोलह बटे वर्गमूल सोलह और नौ पच्चीस, पच्चीस और पच्चीस पचास, चार पाँच और एक छः, तो इसे हम लिख सकते हैं सोलह बटे वर्गमूल तीन सौ। और तीन सौ से हम तीन गुना सौ लिख सकते हैं और सौ का वर्गमूल दस और ये तीन। अब भी ये कैंसिल हो सकता है, इसको हम दो से भाग दे देंगे तो आठ बार में जाएगा और ये पाँच बार में जाएगा। तो ये theta cos theta equal to eight by five root three हमें मिल रहा है। सो यहाँ से हम लिख सकते हैं theta equal to cos inverse eight by five root three. ये दोनों रेखाओं के बीच का कोण है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि रेखाओं two x equal to three y equal to minus z तथा six x equal to minus y equal to minus four z के बीच का कोण ज्ञात कीजिए। तो इन दोनों रेखाओं से हम पुनः तुलना करके A one A two A one B one C one A two B two C two ये मान निकालेंगे और फिर दो रेखाओं के बीच का कोण के सूत्र का उपयोग करते हुए वह कोण हम ज्ञात कर लेंगे। तो दी हुई रेखाओं के समीकरण, पहला दिया हुआ था two x equal to three y equal to minus z. तो यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन और यहाँ पर एक, तीनों का गुणा करेंगे तो लघुत्तम समापवर्त आएगा छः। पूरे समीकरण को हम छः से भाग दे देते हैं तो two x by six equal to three y by six equal to minus z by six. तो यहाँ से हमें मिल जाएगा x upon three equal to y by two equal to z upon minus six. मान करके चलते हैं कि ये पहला समीकरण है। अब यहाँ पर जो दूसरा समीकरण दिया गया था ये था six x equal to minus y equal to minus four z. तो छः एक और चार, इसका सबका लघुत्तम समापवर्त आएगा चौबीस। तो पूरे समीकरण को चौबीस से भाग दे देते हैं। Six x upon twenty four equal to minus y upon twenty four equal to minus four z upon twenty four. तो यहाँ से मिल जाएगा छः चौक चौबीस एक्स बटे चार बराबर ऋण वाई बटे चौबीस और चार छक्के चौबीस, तो ये इस तरीके से माइनस साइन को हम नीचे लिख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये दूसरा समीकरण है। समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से a one equal to three, b one equal to two, c one equal to minus six, a two equal to four, b two equal to minus twenty four और c two equal to minus six. तो माना दोनों रेखाओं के बीच का कोण थीटा है तो हमें मिलता है cos theta equal to A one A two plus B one B two plus C one C two upon square root over A one square plus B one square plus C one square और ये A two square plus B two square plus C two square. यहाँ पर मान रख देंगे तो हमें कॉस थीटा मिल जाएगा। कॉस थीटा इक्वल टू चार और तीन का गुणा करेंगे मिल जाएगा बारह, चौबीस, ऋण चौबीस और दो का गुणा करेंगे मिल जाएगा ऋण अड़तालीस और छः और छः का गुणा करेंगे मिल जाएगा छत्तीस बटे तीन का वर्ग नौ, दो का वर्ग चार, छः का वर्ग छत्तीस, चार का वर्ग सोलह, चौबीस का वर्ग पाँच सौ छिहत्तर और छः का वर्ग छत्तीस। तो यहाँ पर देखिए बारह और छत्तीस जोड़ेंगे अड़तालीस मिल जाएगा, अड़तालीस ऋण अड़तालीस अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा शून्य। अब न्यूमरेटर में अगर जीरो मिल गया और डिनोमिनेटर में अगर आपको जीरो नहीं मिल रहा है तो ऑब्वियसली बात है अल्टीमेटली हमें जीरो ही मिलेगा। तो नीचे को सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है, फिर भी अगर करना चाहें तो आप कर सकते हैं। इसको सॉल्व करेंगे तो रूट फोर्टी नाइन आएगा और इसको सॉल्व करेंगे तो रूट सिक्स ट्वेंटी एट आएगा। So ultimately that will be zero. तो यहाँ से हमें मिल रहा है cos theta, cos theta equal to zero. तो ये तभी पॉसिबल है जब कॉस 90 डिग्री हो। तो जो अभिष्ट कोण है 90 डिग्री है या पाई बाय टू रेडियन है। तो यही वह कोण है जो कि हमें ज्ञात कर, करने के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि सिद्ध कीजिए कि रेखाएं परस्पर लंबवत है और हमें दो रेखा का समीकरण दिया गया है x minus three by two equal to y plus one upon minus three equal to z minus two upon four. ये पहली रेखा का समीकरण है और दूसरी रेखा का समीकरण है x plus two upon two equal to y minus four upon four equal to z plus five upon two.
तो दी गई रेखाओं के समीकरण हैं। पहला है x minus three upon two equal to y plus one upon minus three equal to z minus two upon four, समीकरण एक। समीकरण दो है x plus two upon two equal to y minus four upon four equal to z plus five upon two, equation two. तो यहाँ पर a one equal to two, b one equal to minus three, c one equal to four, a two equal to two, b two equal to four, ये a one b one c one, a two b two c two, so c two equal to two. दोनों रेखाएं लंबवत होंगी यदि a one a two plus b one b two plus c one c two equal to zero. तो यहाँ पर हम a one a two plus b one b two plus c one c two इसका मान ज्ञात करते हैं। ए वन ए टू दो और दो का गुणा करेंगे मिल जाएगा चार, ऋण चार और चार और ऋण तीन का गुणा करेंगे मिल जाएगा ऋण बारह, चार और दो का गुणा करेंगे मिल जाएगा आठ, ये आठ और चार बारह, तो बारह ऋण बारह बराबर शून्य। तो यहाँ पर हमें मिल रहा है कि a one a two plus b one b two plus c one c two equal to zero. तो अतः सिद्ध हुआ, अतः सिद्ध हुआ कि रेखाएं एक व दो समीकरण जो दिया गया है परस्पर लंबवत हैं।